निर्गमन अध्याय ग्या रहा। फिर यहवा ने मुसा से कहा एक और विपत्ती मैं फिरोल और मिस्देश पर डालता हूँ। उसके पश्चार वह तुम लोगों को वहां से जाने देगा और जब वह जाने देगा ताब तुम सभों को निश्चे निकाल देगा। मेरी प्रजा को मेरी यहाग्या सुना कि एक एक पुरुष अपने अपने पड़ोसी और एक एक स्त्री अपने अपनी पड़ोसीं से सोने चान्दी के कहने मांग ले। तब यहवा ने मिस्रियों को अपनी प्रजा पर दयालू किया और इससे अधीक वह पुरुष मूसा मिस्र देश में फिरोन के कर्मचारियों और साधरन लोगों की दुरुष्टी में अती महान था फिर मूसा ने कहा यहवा इस प्रकार कहता है कि आधेरात के लगभग मैं मिस्र देश के बीच में होकर चलूँगा तब मिस्र में सिहासन पर विराजने वाले फिरोन से लेकर चक्की पिषने वाली दासी तक के पहलोठे बरन पशुव तक के सब पहलोठे मर जाएने और सारे म इस देश में बड़ा अहाकार मचेगा यहां तक कि उसके समान न तो कभी हुआ और न होगा पर इस्राइलियों के विरुद्ध क्या मनुष्य क्या पशु क्या किसी पर कोई कुट्ता भी लब होकेगा जिससे तुम जानलो कि मिस्रियों और इस्राइलियों में मैं यहवा अ अंदवत करके यह कहेंगे कि अपने सब अनुचरो समय निकल जा और उसके पश्चाद मैं निकल जाओंगा यह कहकर मुसा बड़े क्रोध में फिरोन के पास से निकल गया यहवा ने मुसा से कहे दिया था कि फिरोन तुम्हारी न सुनेगा क्योंकि मेरी इच्छा है कि मिस् और हरुन ने फिरोन के सामने ये सब जमतकार किये पर यहवा ने फिरोन का मल और कठीन और कठोर कर दिया तो उसने इसराइलियों को अपने देश से जाने न दिया